दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगा आप सभी का हमारे उट्वी चनल पर स्वागत सुल्तान बिजनिस आइडियास में तो दोस्तों आज आज आप सभी के लिए एक और जानकारी लेकर आए हैं जो कि बहुत ही अच्छा बिजनिस है इसे अगर आपका घर कहीं आउट एरिया में है या कहीं ऐसे जगह में है जहां पर आपका खेत भी जो है अगर आपके बगल में है तो दोस्तों आपको जो है यह बिजनिस बहुत ही अच्छा रहेगा क्योंकि दोस्तों यह बिजनिस में बहुत ही अच्छा पराफिट है बस जरूरा मेहना जरूर करना पड़ेगा और जो है यह परममेंट इसकी सेलिंग भी हो जाती है इसमें आपको कुछ ज्यादा खर्चे की जरूरत नहीं है जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब को लिजेग तो मैं आपको बात करने जा रहा हूं जो कि बकरी पालन का एक बिजनिस है दोस्तों बकरी पालन दोस्तों एक ऐसा बिजनिस है जिसमें आपको जो है एक बार लागत लगा लेनी है उसके बाद आपको मेहनत करते रहोगे दोस्तों तो उसमें उसी में आपको जो है बहुत ह अच्छा प्राफिट मिलेगा जो कि आप सब देखोगे नेट पे या यूटूब पर कहीं भी आप सर्च करोगे तो बकरी पालन जो है दोस्तों बहुत जगा हर जगा किया जाता है क्योंकि एक बहुत अच्छा बिजनिस है इसमें आपको जो है थोड़ा मेहनत करना जब एक बार आपकी यह पूंजी बन जाएगी तो आपको जो है इसमें समझ लेजिए कि जब एक बार आप सेलिंग करोगे तो 40-50,000 रुपए तक आप जो है एक बार में सेलिंग करके आप जो है कमा सकते हो आप देख सकते हो यूटूब पर बहुत सारे लोग जो है यह कर करते हैं तो इसके लिए दोस्तों इसमें आपको सरम की बात नहीं है पूल सी जमीन है आप आपके लिए बिजनिस बहुत ही अच्छा रहेगा अगर आपको पास जगा है तो आप जो है उस वहीं पर आप जैसे कि शुरू कीजिए दस बकरी से आप शुरू कीजिए किस तरह से क्या क्या करना है मैं आपको आगे वीडियो मता रहा हूं कि आपको कैसे क्या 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 करन आप आप अच्छा बिजनिस को करना चाहते हो क्योंकि दोस्तों यह एक बहुत अच्छा बिजनिस है जिसे आप घर पर ही रहे के आराम से कर सकते हो यह बहुत अच्छा पैसा आने का एक जरिया है और इसमें आपको कहीं दोड़ना भी नहीं है कुछ भी नहीं करना है बस आपको बैट के घर पे आपको ये काम करना है तो दोस्तों चलिए हम जानते हैं किस तरह से आपको क्या करना है तो दोस्तों सबसे पहले बात यह है कि आप जो है जब शुरुआत कीजिए बकरी बालन का तो आप जो है दस बकरी से आप इसे शुरू कर सकते हैं बकरी दोस्तों कहां से आपको लानी है यह भी मैं आपको बता दे रहा हूँ आपको बकरी कहां से लानी है जैसे कि दोस्तों अगर आप नेट पे देखोगे तो बहुत सारे जो है फार्मर यह आपको बत होती हैं तो वहाँ पे जो है बहुत ज्यादा महेंगी महेंगी बकरी जैसे कि आप एक गाविन बकरी लेकर आओगे तो दोस्तों उसमें आपको जो है कम से कम 20,000 रुपए 30,000 रुपए के इस तरह से वह बकरी आपको मिलती है तो अगर आप वहाँ पे खरीद होगे अगर जो है उसमें बहुत बड़ा लोस हो जाएगा इसलिए दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ का आप कहां से जो है बकरी खरीदिये और किस तरह से इसको पालन कीजिए तो जहां पर भी आप रहते हो आप जो है कहीं भी आप रहते हो वहां पर जहां पर रहते हो वहां क नसल की जो है आप बकरी लेकर आईए जैसे कि आपके आजू बाजू में कहीं भी अगल बगल गाउं का जो है आप जाईए वहाँ देखिए कहीं कि बहुत जगह में बकरी पालन है बहुत लोग बकरी चराते हैं तो वहाँ पर आप देखिए वहाँ पर देखिए दोस्तों ज सा भी साथ में लेकर जाइए वकरी को चैक душ से लेकर आई जा最近 क्योंकि दोस्तो सर से क्या रहे कि आप वकरी विस अस्ती मिल जाएगी और आपको अइसा नहीं है कि बाबरी बगरी यह सिरो जार रुपए की जो है बकरी मिलेगी जो की छे साथ बकरी आपको मिलेगी साथ जार रुपए तक अगर आप यहां से खरीद करोगे जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप आजू बाजू में कहीं भी आप देखिए बहुत जगर पे गरेडिया लोग रहते हैं वहाँ पे जो है बहुत सारे लोग के पास बकरी है वो बेचना चाहते हैं बहुत बड़ी बड़ी जात की बकरी है तो आप जो है वो बकरी लाइए उसे रखिए उसके बाद दोस्तों उसको खिलाईए पिलाईए आप उसी को बढ़ाईए तो आप जो है जब जिमान के लिए दस बकरी आपने खरीदा एक एक दामपल ले लिए आपको 60,000 रुबए का आपने माल खरीद लिए उसके बाद दोस्तों आपको घर बनाने के लिए उसको क्या करना है आज वाज में आप पत्रह से भी घर बना सकते हो जो कि आपके पास जगा चाहिए थोड़ उसके बाद बरसात में क्या होता है दिकत होती है आप कुछी इस तरह से घर बनाएए प्रसात में दिकत ना हो बकरी ओको तो दोस्तों आप सोचिए आपको बहुत ज़्यादा डवल फायदा हो जाता है ये बकरी पालन करने के लिए तो दोस्तों इसमें प्राफिट भी बहुत अचाओ उसके बाद जैसे कि आप सब समझते हो कि बकरा ईद में जो है इद के टाइम अगर आप बकरा तयार कर लेते हो जिसे मानद चलिए कि आप चार बकरा तयार कर लीजिए अच्छा आप चार पांच बकरा तैयार कर लीजिएगा तो आप आज के लेट में दोस्तों बकरा किदा बहुत जयादा है जो की कम से कम मिनिमम जो रहता है दोस्तों, छेजार, साथजार इस तरह का बकरा है, अगर आप आप आच्छे तैयार करोगे, तो आप मान के लिए 10,000, 12,000 का ये इक बकरा होता है, तो अगर आप मान के लिए 5 बकरा भी आपने तयार कर लिया है, अपने पास जो की पर्ममेंट यूज होता है वो इलाज आप वहां से पूछ के आप वह लाके रख सकते हो क्योंकि मान लीजिए आचानक बकरिक तवित खराब हो गई मर गई तो उसमें क्या आपको नुक्सान हो गई इसलिए कुछ दवाईयां होती हैं जो की अपने फारम प करके बहुत एच्छा पैसा कमा सकते हो तो यहीं रहां दोस्तों आज का बिजनिस आइडिया वीडियो चलगे दोस्तों लाइक कीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें